Hello friends, welcome to the Fitify Nation. ये चैनल सपोर्ट करता है आपकी हेल्थ और fitness को। आज की ये वीडियो होने वाली है हमारे हर उस एज के व्यक्ति के लिए जो अपनी बॉडी या और fitness पे ध्यान देना चाहता है, लेकिन अपने बिजी शेड्यूल के चलते वो ऐसा नहीं कर पाता है। मैं लेकर आया हूँ आपके लिए ऐसा workout plan जो अपने घर पर रहते हुए भी आप फॉलो कर सकते हैं और ख़ुद को फिट रख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने घर पर रहकर भी किस तरह से एक प्रॉपर workout शुरू कर सकते हैं, और मैं देने वाला हूँ आपको एक प्रॉपर workout plan जिसको आप डे बाय डे फॉलो कर सकते हैं। आज का हमारा workout होने वाला है डे वन के लिए, जिसे आप जिम में या घर पर रहते हुए भी बड़े आराम से कर सकते हैं। ये workout होने वाला है एकदम लाइट वेट के साथ और कम सेट्स के साथ। कम वेट और कम सेट हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम अभी बिगनर हैं, हमने workout जस्ट शुरू ही किया है, डे वन है हमारे workout का, तो हम डे वन या शुरू के कुछ पाँच या छः दिन हम अपने बॉडी को एकदम से ज़्यादा वेट के साथ ट्रीट नहीं कर सकते, क्योंकि इससे हमारी मसल्स में इंजरी का ख़तरा बढ़ जाता है। तो हमें शुरू के पाँच से छः दिन बहुत ज़्यादा हैवी वेट का workout नहीं करना है, हमें हैवी वेट्स को अवॉइड करना है ताकि हम इंजरी से बच सकें। और आज का हमारा workout मिक्स workout होने वाला है ताकि आपकी बॉडी को पता चल सके कि अब धीरे-धीरे आपकी बॉडी पे वेट पड़ना शुरू होने वाला है और आपकी मसल्स उस वेट को लेने के लिए तैयार हो पाए। तो फ्रेंड्स, आज के इस workout सेशन में हम करेंगे मिक्स एक्सरसाइजेज। मिक्स एक्सरसाइजेज का पर्पज़ ये होता है कि हम शुरुआत में हम अपनी बॉडी पे एकदम से वेट नहीं डाल सकते ज़्यादा। हम अपनी बॉडी को, अपनी मसल्स को बताएंगे कि अब से हमने workout शुरू कर दिया है और अब मसल्स के ऊपर वेट पड़ने वाला है, ताकि आगे जब हम भारी वेट्स उठाएंगे उसके लिए हमारी बॉडी, हमारे मसल्स तैयार हो पाएँ। तो आज का हमारा मिक्स workout के सेशन में तीन एक्सरसाइज होने वाली हैं जो एकदम simple, एकदम बेसिक होने वाली हैं। और सबसे पहली एक्सरसाइज है उनमें bicep curl. Bicep curl biceps की एकदम बेसिक एक्सरसाइज है जो हर कोई जानता होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। Biceps कर्ल्स के हम दस रैप के दो सेट लगाएंगे। और हमें ध्यान रखना है, Biceps curl करते टाइम हमें अपनी बॉडी को ज़्यादा मूवमेंट नहीं करना है, इस तरह से मूवमेंट नहीं करना है। हमें सिंपल अपने चेस्ट के पास तक लाना है और वापस नीचे ले जाना है। तो Biceps curl के दो सेट दस रैप के साथ हम कंप्लीट करने के बाद सीधे हम जाएंगे अपने शोल्डर्स के workout की तरफ। शोल्डर्स की आज एक्सरसाइज होने वाली है Sholder presses. Sholder presses में हम अपने एल्बोज़ को अपने शोल्डर्स के बराबर से थोड़ा सा नीचे तक खोलेंगे और इसके बाद ऊपर ले जाके हम इन डंबल्स को टच करेंगे, वापस नीचे आके फिर से वापस ऊपर डंबल टच करेंगे। इस एक्सरसाइज के भी हम सेम दो सेट दस रैप के साथ लगाएंगे। तो ये थे हमारे Sholder presses. अब इसके बाद हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करने वाले हैं हमारे ट्राइसेप मसल्स के लिए। ट्राइसेप मसल्स हमारे बाइसेप का काफ़ी बड़ा पार्ट होता है। अक्सर लोग बाइसेप्स की एक्सरसाइज ज़्यादा लगाते हैं, जिसकी वजह से वो ट्राइसेप पे ध्यान देना कम कर देते हैं, जबकि हमारा ट्राइसेप मसल काफ़ी बड़ा होता है। इस पे अगर हम ध्यान देंगे तो हमारा ओवरऑल बाइसेप काफ़ी ब्रॉड दिखेगा। तो चलो हम ट्राइसेप्स की एक्सरसाइज शुरू करते हैं। इसमें भी हम सेम दस रैप के दो सेट लगाएंगे और यहाँ पे इस डंबल को इस तरह ऊपर ले जाके अपनी एल्बो को बेंड करेंगे। और इसमें हमारी एल्बो की पोजीशन ना तो ज़्यादा बाहर की तरफ होनी चाहिए, ना ज़्यादा अंदर की तरफ होनी चाहिए। इन दोनों के जस्ट बीच में जहाँ आपका एल्बो सबसे कंफर्ट लेवल पे हो, उधर पे रख के हम एल्बो को अपने हाथ को ऊपर खोलेंगे और इस तरह से डंबल को ऊपर ले जाते हुए अपने ट्राइसेप को थोड़ा सा अंदर की तरफ खींचने की कोशिश करेंगे, जिसको हम स्क्वीज़ भी कहते हैं।
और इसके हम दस रैप के दो सेट्स लगाएंगे दोनों हाथ के साथ। और इस तरह हम दूसरे हाथ के साथ भी वही एंगल रखते हुए अपने रैप लगाएंगे। ओके गाइस, आज का हमारा workout होता है ख़त्म। ये workout था हमारा डे वन के लिए। डे वन में हमें ज़्यादा वेट के साथ एक्सरसाइज नहीं करनी है, कम वेट के साथ एक्सरसाइज करनी है ताकि हमारी इंजरी का ख़तरा कम रहे। और एक्सरसाइज करने के लिए आप घर पे रहते हुए ये डंबल इस तरह के बना सकते हैं जो कि सीमेंट और कंक्रीट के होते हैं। ये एकदम कम कॉस्ट के साथ आपको घर पे बना सकते हैं इनको, या फिर आप मार्केट जाके स्पोर्ट्स की शॉप से एक या दो पेयर डंबल ले सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, आज का हमारा workout. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आगे आने वाली डे टू की वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके पास पहुंच सके। Thank you.